में गाड़ी चलाते हैं तो ये हवा में बातें करती है और पल्सर, स्प्लेंडर और एक्टिवा जैसी गाड़ी को ये टाटा बाय बाय करके आगे निकल जाती है। दोस्तों, अभी हम आए हैं आप ola showroom पर। आज हम बात करेंगे Ola S1 pro की। इसमें हमें पावर, रेंज, बैटरी और फीचर्स भर भर के मिलते हैं। अब सबसे पहले हम बात करते हैं पावर की। पावर के मामले में यह ओला की S1 pro Bajaj की आने वाली पल्सर को भी मात देती है। इसकी पीक टॉर्क अट्ठावन एन एम है और पीक मोटर पावर इसकी 11 किलो वाट है। यह जीरो से 40 की स्पीड मात्र 2.6 सेकंड में पहुंच जाती है। अब बात करते हैं हम इसके रेंज की। Ola S1 pro की बैटरी फुल चार्ज होने पर इको मोड में एक सौ पचानवे किलोमीटर चल जाती है, जबकि 180 किलोमीटर तो हम आराम से चला सकते हैं। और नॉर्मल मोड में यह गाड़ी 130 से 140 किलोमीटर चल जाती है। अब बात करते हैं हम इसकी हाइपर मोड की। दोस्तों, इस बाइक में हमें हाइपर मोड मिलता है, जिसमें हमें 100 किलोमीटर रेंज मिलती है और इसकी टॉप स्पीड 120 किलोमीटर प्रति आवर है। जब हम हाइपर मोड में गाड़ी चलाते हैं तो ये हवा में बातें करती है और पल्सर, स्प्लेंडर और एक्टिवा जैसी गाड़ी को ये टाटा बाय बाय करके आगे निकल जाती है। अब हम बात करते हैं इसकी बैटरी की। इसमें हमें चार किलो वाट की बैटरी मिलती है, जिसे फुल चार्ज होने में छः घंटे का समय लगता है। इसमें कंपनी हमें आठ साल की वारंटी भी देती है। अब बात करते हैं इसके फीचर्स की। इसमें हमें कई सारे नए फीचर्स देखने को मिलते हैं जो किसी और e bike में नहीं मिलते हैं। इसमें सत्रह पॉइंट सत्तर सेंटीमीटर का टच स्क्रीन इंस्ट्रूमेंट मिलता है। इसमें चार प्रकार के मोड होते हैं, eco mode, normal mode, sport mode और हाइपर मोड। इसमें हमें कोई की देखने को नहीं मिलती है, की लेस फीचर से लेस है। अब बात करते हैं इसकी लाइट की। इसमें हमें हेडलाइट एलईडी देखने को मिलती है और टेल लाइट भी एलईडी मिलती है। इसमें फ्रंट व्हील और रियर व्हील दोनों एलॉय व्हील हैं। इसमें एक रिवर्स मोड भी दिया हुआ है, जिसका बटन दबाकर हम इस गाड़ी को रिवर्स में भी ले सकते हैं। और भी इसमें बहुत सारे फीचर हैं, जैसे side stand alert, music, remote alert, Bluetooth, GPS connectivity. और सबसे खास फीचर जो इसका अब तक सिर्फ महंगी कार्स में ही देखने को मिलता था, वह है इसका cruise control feature. Cruise control feature भी इसमें हमें दे दिया हुआ है कंपनी ने। तो दोस्तों, इस तरह से ये e bike इसके सेगमेंट में काफ़ी आगे निकल जाती है और इसकी हम एक बहुत जल्दी टेस्ट ड्राइव की वीडियो भी लेकर आएंगे। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.